epistaxis या nose bleed होने से बचने के लिए कुछ precautions बताता हूँ। सबसे पहला प्रिकॉशन है कि आपने ज़ोर से नाक को ब्लो नहीं करना है नाक साफ़ करने के लिए, जिससे कैपिलरीज फटने का चांस होता है। अगर आप ऐसा अवॉइड करेंगे तो उससे बच जाएंगे। दूसरी चीज़ जो आपने करना है कि कभी भी हमको छींक आती है तो हमने तुरंत एक टिश्यू लेके मुंह पे रखना हो और मुंह से छींकना है, नाक से नहीं। या अपने एल्बो को सामने लाके ऐसे मुंह के सामने अपने एल्बो के बेंड पे या आर्म के बेंड पे अपन ने छींकना चाहिए मुंह से, नाक पे प्रेशर ना पड़े जैसे। तीसरी चीज़ है, हमने अपने नाक में कोई भी नाक साफ़ करने के लिए कोई चीज़ डालना नहीं चाहिए, चाहे वो अपनी उंगली ही क्यों ना हो या किसी और रुमाल वगैरह को ऐसे अंदर डाल के साफ़ नहीं करना चाहिए। चौथी चीज़ जो है, आपने ओवर the counter कोई भी दर्द निवारक गोलियां या खून पतला करने की गोलियां नहीं लेने चाहिए। आपके फिजिशियन ने अगर आपको प्रिस्क्राइब की है तो आप उनसे कंसल्ट करके कोशिश करके उसका डोज जितना आपके बॉडी को सूट होता है उतना ही रखें ताकि nose bleed ना हो। पांचवी चीज़ है कि आपकी कोई भी अगर एलर्जीज है आपको, जैसे एलर्जिक राइनाइटिस हो गया या जो भी इस प्रकार की कोई भी एलर्जीज है जिसमें आपको बार बार सर्दी खांसी होती रहती है या साइनोसाइटिस होते रहता है, उन एलर्जीज़ का प्रॉपर इलाज करवाएं ताकि आपको बार बार नाक पे प्रेशर ना पड़े। छठवीं चीज़ है कि आप अपने नाक को गर्मी के मौसम में जैसे बार बार ड्राई हो जाता है तो नेज़ल ड्रॉप्स आते हैं बच्चों के, वो हम बड़े भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि नेजोमिस्ट हो गया या नेजोक्लियर हो गया। इन नेज़ल ड्रॉप्स को दिन में दो से तीन बार अपने नाक में डाल सकते हैं, या नेज़ल जेल्स आते हैं कुछ जो आप अंदर लगा सकते हैं जिससे नेज़ल एपिथेलियम ड्राई नहीं होगा और epistaxis नहीं होगा। और लास्ट चीज़ है कि अपन घर में अगर बहुत ज़्यादा ड्राई वातावरण है गर्मी के मौसम में तो हम ह्यूमिडिफायर्स लगा के अपने घर का थोड़ा सा माहौल मॉइस्ट कर सकते हैं, जिससे कि हमारा नेज़ल एपिथेलियम फिर से ड्राई नहीं होगा और epistaxis से बचेंगे। Thank you.